दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। गाइस, वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे यूरोपियन क्रिकेट चैंपियनशिप का ग्रुप सी का फर्स्ट मैच जो खेला जाएगा इटाली वर्सेस जर्मनी के बीच। अब कुछ चीज़ आपको मैं शुरू में बताना चाहूँगा, जैसे कि अगर आप इंटरनेशनल रैंकिंग देखोगे, इटाली का है 26, जर्मनी का है 31, सब कुछ ठीक है इतना देर, बट जो इशू हो रहा है वो है दोनों टीम जो अपने इंटरनेशनल प्लेयर्स है बहुत सारे उनको ड्रॉप करके लाया, और ऐसा भी नहीं कि ईसीएस के जो जायंट प्लेयर्स हैं उनको भी लाया गया है। तो यहाँ पे क्या कुछ हो सकता है, कुछ ऐसे प्लेयर्स जो आपके लिए डिफरेंशियल पिक साबित हो, और कुछ ऐसे प्लेयर मैं जितना analysis किया इस मैच के ऊपर मुझे मिला कि बैटिंग सेक्शन में भी है ना आपके पास बहुत सारे ऑलराउंडर्स, प्योर बॉलर्स इवन है गाइस। तो मेक श्योर करो आप वीडियो अंत तक देखो, इंटरेस्टिंग सा वीडियो मैं आपको दूंगा, पूरा वीडियो अंत तक देखोगे तो आपको सभी प्लेयर्स के बारे में ना आइडिया हो जाएगा, opening bowlers to death bowlers, records, international, ECN और जिनका दोनों नहीं है वो डोमेस्टिक टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स, फिर कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस। तो मेक श्योर करना ये शॉर्ट वीडियो आप अंत तक देखो, पसंद आए तो लाइक करो, एंड अगर आप लोग चैनल में न्यू हो एंड फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो सबसे पहले ना आपको करना पड़ेगा चैनल को सब्सक्राइब एंड टेलीग्राम साढ़े बारह से पहले, क्योंकि इस मैच का final update, playing 11, official lineups और हाँ अचानक से कोई प्लेयर अगर स्क्वाड में ऐड हो जाते हैं जो हो सकते हैं उसके अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ब्लू कलर का ऐड लिंक ऐड कर दूंगा, कहाँ पे, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ मिलेगा एक सिंपल ब्लू कलर का लिंक। लिंक से आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो, और जिन भाई का लिंक काम नहीं करेगा वो सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम पे जाके @teamfdf। फिलहाल पंद्रह हज़ार से ज़्यादा मेंबर्स है, ज्वाइन हो जाना, आफ्टर टॉस अपडेट मिलेगा। और सबसे ऊपर ना आपको लास्ट हांगकांग टी ट्वेंटी जो हुआ था मेंस वोमेंस दोनों का विनिंग शॉट्स मिलेंगे, जाके देख सकते हो एंड हाँ ज्वाइन कर सकते हो fantasyduniya मेंबर्स के साथ। आता हूँ मैं analysis में, लाइक करके स्टार्ट रखना। ग्राउंड सेम होगा, कट्टमा स्पेन। अब देखो यहाँ पे जो एवरेज स्कोर था ना वो लास्ट ग्रुप जो हुआ था ग्रुप बी के मैचेस बहुत बड़े बने थे, बिकॉज टीम्स वहाँ पे बहुत अच्छा खेल रहा था। बट ऐसा यहाँ पे क्या हो सकता है, 100 यहाँ पे पार स्कोर है, 100 से ज़्यादा ही बनाना पड़ेगा। एवरेज स्कोर 100 से 110 है, साढ़े बारह इंडियन टाइम, क्लियर वेदर रहेगा तो मैच पूरा होगा, आराम से ज्वाइन हो जाना। आफ्टर टॉस अपडेट के लिए अगर कुछ इशू आया वेदर में मिल जाएगा आपको। इटाली से मैं अगर बताऊं, निसार अहमद ओपन करेंगे अमीर शरीफ के साथ। अब सबसे बड़ा प्लेयर बॉलिंग सेक्शन में बलजीत सिंह, भाई ये तो जायंट है, ईसीएस जायंट है बलजीत सिंह, जो प्योर ऑलराउंडर है और आप बोल सकते हो कि अच्छा बैटिंग कर लेता है थोड़ा ज़्यादा बॉलिंग से, वो ऑलराउंडर सेक्शन में भी नहीं है, वो है बॉलिंग सेक्शन में, तो सोचो हालत। हसन अहमद वन डाउन खेलेंगे, अमीर शरीफ बलजीत सिंह से कोई एक ओपन करेगा, और अगर सभी खेलने लगे तो बलजीत आ जाएंगे two down probably. Simranjeet Singh, Jaspreet Singh, Janaka वस, जोरावर सिंह, इमरान, रवि पॉल, अदनान मोहम्मद, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा इनके रिकॉर्ड्स आता हूँ। निसार अपने टी ट्वेंटी आइज खेले नहीं, राइट हैंडेड बैट्समैन है। ये ईसीएस में 16 मैच में 27 के एवरेज से 328 रन, एक अटैकिंग बैट्समैन है एंड आपको 19 परसेंट मैच में एज अ ओपनर खेलते हुए दिख सकता है निसार अहमद, बट इनसे भी बेहतर प्लेयर कौन है? हसान अहमद। क्यों? तेईस मैच चौवालीस का एवरेज, ईसीएस का बता रहा हूँ, स्टिल चौवालीस टी टेन में बहुत माना जाता है, छः सौ तेरह रन, बॉलिंग करते नहीं है, बॉलर मत सोचना, तो आपको ना एज अ बैट्समैन लेना है हसान अहमद को, एंड बहुत बढ़िया बैटिंग भी कर लेते, specially I repeat specially batting first करेगा तो जहर पिक है, ड्रॉप कतई मत करो। जोरावर सिंह तेरह मैच में दो सौ पाँच रन, तेईस ओवर सात विकेट, कितने ओवर्स डाले? तेईस ओवर, रन कितना है? छब्बीस का एवरेज, थोड़े मिडल ऑर्डर खेलेंगे, बैटिंग से शायद ज़्यादा पॉइंट ना दे, अटैकिंग बैटिंग करते हैं, हार्ड हिटिंग करते हैं, बट इनका काम है तेरह मैच में तेईस ओवर, मतलब पर मैच में दो ओवर ऑलमोस्ट मेन बॉलिंग के बॉलर के हिसाब से खेलेंगे। बट जो इशू है तेरह मैच में केवल इनको सात ही विकेट मिला, मतलब विकेट टेकर है नहीं, याद रखना, बाद में मैं समर अप करूंगा सबके साथ। रोड्री ने दस मैच इकतीस का एवरेज से दो सौ पैंतालीस, right hander batsman off spin. Damith Kosala का कुछ ऐसा रिकॉर्ड ईसीएस में चाहो तो ट्राई कर सकते हो, बट पहला मैच होगा जहां पे ये मिडल ऑर्डर खेल सकता है तो मैं प्रेफर नहीं करूंगा, बाकी आपकी मर्जी, बट पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं। अहमद खान नौ मैच में आठ ओवर तीन विकेट, और ज़्यादा हाई नोट्स नहीं है तो मैं शायद ना करूँ। ईसीएस, अब देखो ई फॉर ईसीएस आता है, ठीक है, आई फॉर इंटरनेशनल आता है। सिमरनजीत एक इंटरनेशनल मैच खेला है तो मैंने आई फॉर इंटरनेशनल। ईसीएस ग्यारह में फोर्टी नाइन का एवरेज, दो सौ अट्ठाईस रन, बट ये ना मिडल ऑर्डर खेलते हैं, अक्सर मैचेस में नॉट आउट्स जाते हैं। अब कोई बैटर अगर नॉट आउट जाएगा आपको तो मालूम होगा उनके एवरेजेस बढ़ जाएंगे, तो इनके एवरेज भी थोड़े ज़्यादा बढ़ गया, अदरवाइज ये नॉट आउट गया था इसीलिए बढ़ रहा है। रवि पॉल सात मैच में नौ ओवर चार विकेट। देखो अब ये एक ऐसा प्लेयर है जो आपको ऑलराउंडर सेक्शन में सबसे टॉप में मिलेंगे, प्रोबेबली सिलेक्शन शायद नब्बे के आसपास है। मैं प्रेफर करूंगा, आई रिपीट, मैं प्रेफर करूंगा बॉलिंग फर्स्ट रखो, रिस्क मत लो। बॉलिंग सेकंड कर रहा है रिस्क ले सकते हो, सात मैच में नौ ओवर चार विकेट, ऐसा नहीं कि बॉलिंग सेकंड बहुत ख़राब करेगा, बट हाँ हम लोग बॉलिंग फर्स्ट में इसीलिए रिस्क नहीं लेंगे क्योंकि बॉलिंग फर्स्ट में कोई मीडियम पेसर्स और right arm medium left arm medium खास करके डेथ करा सकता है, उस सिनेरियो में हम लोग शायद इनसे रिस्क ना ले। बट हाँ बॉलिंग अगर सेकेंड करता है हम लोग को रिस्क लेना पड़ेगा, हम लोग इनको कंपेंसेट करेंगे और रिस्क मिनिमाइज करेंगे ओपोनेंट के किसी डेथ बॉलर्स को लेके, ये सब पॉइंट्स होते हैं, ठीक है। Amir Sharif right handed batsman, right arm medium, नौ मैच में पच्चीस का एवरेज से दो सौ एक रन, बट जो इंपॉर्टेंट बात है आठ ओवर में छः, अठारह ओवर में छः विकेट। आई रिपीट, इंटर जो इनका ऑफिशियल है वहाँ पे बताया गया कि ये बंदा बॉलिंग करेगा, ये बंदा ओपनिंग करेगा, इसलिए मैं शायद प्रीफर करूँ क्योंकि नौ मैच में रन ठीक है, ऐसा नहीं है बहुत ख़राब है बहुत अच्छा है, नहीं है, बट अठारह ओवर है तो दोनों तरफ से आपको पॉइंट देंगे, तो अमीर शरीफ हमारे लिए मस्ट पिक हो जाते हैं। इरफान शेख, अब फिलहाल मैं तो इसका रिकॉर्ड मैं आपको दे नहीं पा रहा हूँ क्योंकि थोड़ा कन्फ्यूजन है, अगर क्लियर हो जाता है मैं आपको दे दूंगा कहाँ पे, टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम ज्वाइन जरूर हो जाना फाइनल अपडेट के लिए। जसप्रीत सिंह, अब।
इन्होंने इंटरनेशनल में पाँच मैच में कुछ खास किया नहीं, पाँच ही ओवर डाला, छोड़ दो। ईसीएस में तेरह मैच में पच्चीस के एवरेज से एक सौ पचहत्तर रन रन ज़्यादा नहीं बनाया बट चौबीस ओवर तेरह तेरह मैच में, तेरह में छब्बीस ओवर डाल सकता है बंदे ने चौबीस डाला, सोलह विकेट निकाला। जो इंपॉर्टेंट बात है, जो इशू है जोरावर सिंह को ना लेना और जसप्रीत सिंह को प्रेफर करना, वो है कि जसप्रीत आपको ज़्यादा विकेट लेते हुए दिखा, तो मेरे हिसाब से ये थोड़े ज़्यादा बेटर विकेट टेकर है, तो मेरा प्रेफरेंस होगा जसप्रीत सिंह को रखना, स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट, क्योंकि डेथ करा सकता है, स्पेशली राइट आर्म मीडियम को बॉलिंग फर्स्ट जरूर रखना। जनका वास ईसीएस में नौ मैच में दस विकेट निकाला, रन हार्ड हिटिंग करता है, बॉलिंग आठ ओवर डाला। इशू कहाँ पे हो रहा है इनके साथ, नौ मैच में बंदे ने आठ ही ओवर डाला, अगर मैं बहुत ज़्यादा गलत नहीं लिख रहा हूँ तो। अगर टीम के पास पांच बॉलर रहता है जो मेन बॉलर है, लाइक जसप्रीत सिंह हो गया, आई जो भी हो गया, ये जो ओपनर है इमरान, ये कहाँ गया, जोरावर सिंह हो गया, फिर हो गया गाइस यहाँ पे इनसे जो ओपनिंग करेंगे बलजीत सिंह हो गया, अमीर शरीफ हो गया, इतने सारे बॉलर्स अगर खेलते हैं तो जनाका वस का ओवर कट सकता है। उस सिनेरियो में मैं नहीं लूँगा। अगर चार मेन बॉलर खेलता है और ये लेके पाँचवा बॉलर के रूप से जनाका खेलता है तो मैं तब लूँगा, ठीक है। इमरान ग्यारह मैच में नौ विकेट निकाला, बट मैं एक चीज़ बोलूँगा, ये अपने ओवर कंप्लीट कराएंगे, सीनियर प्लेयर है तो ओवर कंप्लीट कराने के हाई चांसेस है। बलजीत सिंह इंटरनेशनल में आठ मैच में देखो तेईस ओवर बारह विकेट, आप समझ रहे हो ना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक है। श्योर दो ओवर बॉलिंग करेगा, तेईस ओवर है बारह विकेट, बट जो ईसीएस आया ना उसमें इन्होंने तेरह में चौंतीस का एवरेज से तीन सौ चालीस बनाया। अटैकिंग भयंकर अटैकिंग खेलता है, शायद अट्ठाईस बॉल में सिक्सटी नाइन रन भी है, छब्बीस ओवर है तेरह मैच में, क्लियर कट ग्यारह विकेट। तो ना ये लॉजिकली अगर देखोगे तो सबसे बेहतर कैप्टन वाइस कैप्टन में से एक, बट वही इशू आ जाता है कि ऑफिशियली ना इनको एज अ ओपनर डिस्क्लोज नहीं किया गया और आप बोल सकते हो अनाउंस नहीं किया गया। तो यहाँ पे अक्सर ऑफिशियल जो रहते हैं सोर्सेस वहाँ से सही डाटा आता है, तो मैं शायद बलजीत सिंह को वाइस कैप्टन लूँ, और शायद आप अगर सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग कर रहा है, आई रिपीट, अगर सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग कर रहा है मे बी आप वाइस कैप्टन ना बनाओ, बट इनका बॉलिंग तो आएगा, तो टीम में तो जहर पी के रखो। और अगर बैकअप टीम से के साथ जाओगे, जो मैं अक्सर प्रेफर करता हूँ, तो आप ज़रूर एक टीम में इनको कैप्टन या तो वाइस कैप्टन बनाना, क्योंकि कैप्टन सेफ है हमारे पास। कौन है, मैं आऊँगा उसमें। अदनान मोहम्मद का कुछ ऐसा रिकॉर्ड, चौदह में से बारह विकेट है, छब्बीस ओवर है, ये भी अपने ओवर कराते हैं, अगर खेलेंगे तो कराएंगे। ओपनिंग बॉलर इमरान, रवि पॉल, अमीर शरीफ कराएगा ओपनिंग। डेथ में कराएगा ऐसा मुझे लग रहा है बलजीत सिंह और जनका वस करा सकता है। देखो अब ओपनिंग नहीं कराएगा बलजीत सिंह तो ऑब्वियसली डेथ में कराना चाहिए। ऑफिशियली बताया गया इमरान, रवि पॉल, अमीर शरीफ आपको ओपनिंग करते हुए दिखेगा। ईसीएस के मैचेस में ये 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 तीनों ओपन करते थे, बट तीनों अलग अलग क्लब के लिए खेलते थे। अब ये इंटरनेशनल मैच ऑलमोस्ट है, not ICC recommended probably, ऐसा मुझे लगता है।
जर्मनी से मैं आता हूँ। अब इनसे यासूब मोहम्मद शायद ओपन कर ले, बट शोएब आजम आपको जरूर ओपन करते हुए दिखेगा। रोहित सिंह वन डाउन, अब सबसे बड़ा प्लेयर है गाइस, सभी दोनों टीम मिलाओगे सबसे एक्सपीरियंस और सबसे शाबाश प्लेयर है। फिर एच कबीर एन जदरन, फिर फिन सिदरंगी, एस मलिक जय, ये जो भी है, ठीक है। अब देखो, अब जो इम्पोर्टेंट बात है वो करने लायक है कि ये जो टीम है ना जर्मनी, इनका जो मुझे लग रहा है फिलहाल सिनेरियो वो है कि बहुत ही ज़्यादा एक वीक टीम भेजा गया। अब ई सी एस जाइंट है शोएब आजम, रोहित सिंह, बट जर्मनी बहुत ज़्यादा ई सी एस खेलते हैं, तो इनको और ये शायद चार से पाँच ई सी एस खेलते हैं। कील हो गया, क्रीफील्ड हो गया, जर्मनी हो गया, पोर्ट और भी कहाँ कहाँ खेलते रहते हैं, तो इन्होंने चार से पाँच ई सी एस खेलना है हर साल। तो इतने सारे ई सी एस के अगर खेलते हैं वो टीम से अगर आप देखोगे तीस क्लब होंगे, किस कुछ बीस बीस बाईस क्लब्स होंगे, इतने सारे प्लेयर है, बड़े बड़े प्लेयर्स है, कोई नहीं खेल रहा है। तो गाइस क्या होने वाला है तो सोच लो आप। बहुत ही मुझे ख़राब लगा जर्मनी का स्क्वाड देख के। हुसैन कबीर, अब मुझे लगता है कि जर्मनी को हारना चाहिए, लेट्स सी। हुसैन कबीर एक इंटरनेशनल में पाँच ही रन बनाया, बट ईसीएस में नौ मैच में अट्ठाईस का एवरेज से वन नाइन्टी सिक्स रन। एक टेक्न, एक बेटर बैट्समैन है, बहुत ख़राब बैट्समैन नहीं है, बट अक्सर टीम इनको ना नीचे भेजते हैं बैटिंग के लिए, जिसके कारण इनका फॉर्म थोड़ा on off on off. M D Yasub, मैंने इनको देखा टी ट्वेंटी खेलते हुए डोमेस्टिक में, दो मैच में तेईस ही रन बनाया, शायद मैं ना लूँ, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। मिडिल ऑर्डर खेल रहे थे टी ट्वेंटी में। शोएब आजम अठारह मैच ट्वेंटी नाइन एवरेज चार सौ छत्तीस रन, सोलह ओवर तीन विकेट। इंपॉर्टेंट बात क्या है, ज़्यादा बॉलिंग करते नहीं है, बट बैटिंग से आपको ना ये मतलब तीस चालीस रन शायद बीस बॉल में, बीस बाईस बॉल में करते हुए दिख सकता है। तो बहुत अटैकिंग नेचर के बैट्समैन है, रख लेना अपनी टीम में। नसरुल्लाह जद्दन नौ मैच में बहत्तर रन है, एक ओवर डाला है। देखो अब ऑफिशियली बताया गया कि ये बंदा ना हाँ, आपको शुरू में ओपनिंग बॉलिंग करते हुए दिखेगा, मुझे नहीं मालूम कैसे करते हुए दिखेगा, बट मैं भी करते हुए दिखे तो आप अपनी टीम में रख लेना नसरुल्लाह जदरान को। और भी इनके बारे में मैं इन्फॉर्मेशन दूंगा, करेंट इन्फॉर्मेशन, बट इनका जो मेरे पास फिलहाल इन्फॉर्मेशन है, ये एज अ बैट्समैन खेलते थे, नॉट एज अ ऑलराउंडर और not as a bowler. Still आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, स्पेशली बैटिंग फर्स्ट मेरे हिसाब से ट्राई कर सकते हो, क्योंकि एज अ बैट्समैन थोड़े ज़्यादा बेटर है, बट बहुत भी हाई नहीं है, नौ ही का एवरेज है। दाऊब का ऐसा है रिकॉर्ड, मैं शायद ना ही लूँ। देखो मैं यहाँ पे right handed batsman, right arm off spin, right handed batsman, right arm medium सब कुछ लिख के रखा, बट ये एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इसमें आपका फालतू का टाइम जाएगा, बिकॉज आपको तो दिखाई दे रहा है ना, right handed batsman, right arm off spin, right handed batsman, right arm medium, right handed batsman, ये O for off spin. Abdul Shakoor Rahim जाए बॉलिंग फर्स्ट मस्ट हो जाते हैं। इंटरनेशनल में सत्रह मैच में चौबीस ओवर आठ विकेट। फिलहाल इस इस टीम में ज़्यादा इंटरनेशनल प्लेयर एप्स नहीं है, जिसके कारण ये शायद ज़्यादा बॉलिंग कराएगा। ईसीएस में तीन मैच में छः ओवर तीन विकेट। इंपॉर्टेंट बात क्या है, तीन मैच में छः ओवर अपने कंप्लीट कराया, तो आपको लेना पड़ेगा जरूर से, स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट। शाहिद सादत अब मैं तो नहीं लेने वाला, बाकी आपकी मर्जी। ईसीएस में दस मैच में केवल उनतीस रन और बॉलिंग तो किया एक ही ओवर, शायद मैं ना लूँ।
रोहित सिंह क्यों इंपॉर्टेंट है? सत्रह मैच सत्ताईस ओवर तीन सौ छब्बीस, एक ओवर, विकेट ज़्यादा नहीं है। मैं शायद यहाँ पे बहुत ज़्यादा गलत लिख रहा हूँ क्योंकि ये आपको बॉलिंग भी करते हुए दिख सकता है, ठीक है। ठीक ठाक लेवल के बॉलिंग कर लेते हैं रोहित सिंह, बट मेरी टीम का शायद आ, बहुत ही वाइटल पिक होने वाला है रोहित सिंह। इनका रिकॉर्ड अगर प्रॉपर नहीं है तो मैं आपको दे दूंगा टेलीग्राम पे, ठीक है। डोंट वरी, आराम से रहना। शायद मैंने अगर बहुत गलत नहीं लिखा तो एक ओवर में जीरो विकेट, बट मुझे जितना याद आ रहा है कि रोहित सिंह आपको अच्छे खासे बॉलिंग करते हुए दिखेगा एंड ये अक्सर आपको पावर प्ले में करते हुए दिखेगा। तो मेरे हिसाब से तो आपके लिए मस्ट पिक, मतलब जहर पिक है, लेना पड़ेगा और कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। फिन सतरंगानी मैं शायद प्रेफर ना करूँ क्योंकि ईसीएस में पाँच मैच में ना ज़्यादा अब तक इम्पैक्ट नहीं डाला, मतलब प्योर बैट्समैन नहीं है, प्योर बॉलर भी नहीं है। और Srikanth Srinivas दस मैच डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में सत्ताईस ओवर में तेरह विकेट, अच्छा खासा बॉलिंग डाल लेता है, चाहो तो ट्राई कर सकते हो, but I repeat bowling first he try करना, बॉलिंग सेकंड नहीं, ठीक है। राइट आर्म ऑफ स्पिन करते हैं फयाज खान नसीरी। अब देखो सिलेक्शन इनका बहुत लेस है, नौ मैच में इन्होंने सोलह ओवर डाला, सात विकेट। नौ मैच में कितना ओवर डाल सकता है टी ट्वेंटी में कोई भी प्लेयर? सोलह ओवर डाल, अठारह ओवर डाल सकता है, इन्होंने सोलह ओवर डाला। क्लियर कट टीम्स के लिए बॉलिंग ज़रूर कराएगा। गाइस रोहित सिंह, मैं शायद यहाँ पे थोड़ा गलत लिख रहा हूँ, जितना मुझे बोल रहा है कि रोहित सिंह शायद आपको बॉलिंग करते हुए भी दिखेगा दो ओवर, ठीक है। ये अगर दो ओवर करते हुए दिखेगा, मैं इनका रिकॉर्ड अगर मिस किया तो मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, अदरवाइज यही फाइनल रहेगा। बट आपके लिए जहर पीक है, विद बैट भयानक खेल सकता है अपने दिन में गाइस, किसी भी पोजीशन से मैच खत्म कर सकता है और बहुत ही एक्सपीरियंस प्लेयर है रोहित सिंह। और राजशेखर चिन्नासामी जो भी नाम है, चौदह मैच में इन्होंने तीस ओवर में सोलह विकेट डोमेस्टिक में, ठीक है। विकेट टेकर मुझे लगे, मैंने यहाँ पे लिख के रखा दो हज़ार शायद उन्नीस अठारह का दोनों का रिकॉर्ड मैंने देखा। लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिन करते हैं, सॉरी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स करते हैं, तो गाइस बॉलिंग फर्स्ट ट्राई कर सकते हो। शरीर मलिक साई का कुछ ऐसा रिकॉर्ड जो इंटरनेशनल में है तो जरूर ट्राई कर सकते हो। अब जो इंपॉर्टेंट बात है, इंटरनेशनल रिकॉर्ड है अच्छा खासा है। अब जो सॉरी ई सी एस का रिकॉर्ड है, तो अब जो इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है, ये इंटरनेशनल का है, नौ मैच पच्चीस ओवर में आठ विकेट शाहिर मलिक साई, ठीक है। I for international, E for E C S. तो अब जो इम्पोर्टेंट बात है वो रहा कि अगर देखोगे दोनों टीम तो मुझे लगता है जर्मनी का टीम बहुत ही ज़्यादा इनएक्सपीरियंस है और ये ईसीएस के जो अच्छे प्लेयर्स हैं वो भी नहीं खेल रहा है। इंटरनेशनल तो छोड़ दो, ईसीएस के भी अच्छे प्लेयर्स नहीं खेल रहा है। शायद कुछ क्वालिफायर वगैरह होगा, मैंने आर्टिकल पढ़ा था, इसके कारण हो सकता है। तो मेरे हिसाब से आप इटाली को बैक कर सकते हो इस मैच में। Opening bowler N Zadran S Malikzai करेंगे, डेथ में करेंगे Rohit Singh, Faiz Khan Naseri. Guys Rohit Singh most probably आपको बॉलिंग करते हुए दिखेगा, मैं शायद गलत स्टैट लिखा, अब गलत मतलब बैटिंग से नहीं बॉलिंग से। Captain choices Rohit Singh safest है मेरे हिसाब से। अगर मैं बॉलिंग से इनका रिकॉर्ड मुझे मिल जाता है तो मैं इनको ही बनाऊंगा कैप्टन, क्योंकि ये सबसे अच्छा पिक मुझे लग रहा है जर्मनी से। बलजीत सिंह बहुत लॉजिकल है, बट ऑफिशियली थोड़ा भी डिस्कस नहीं किया गया। शोएब आजम अगर बैट फर्स्ट करता है जरूर अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर लेना।
ज़रूर से आप ट्राई कर लेना। रोहित सिंह का फैक्टर जो है मैं थोड़ा सा मिस कर रहा हूँ, वो मुझे खटक रहा है, उसका स्टैट आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। बॉलिंग का, अगर बॉलिंग का हुआ होगा, बट बैटिंग तो ज़रूर करेगा। आमिर शरीफ का इस गुड पिक है। अभी अगर लॉजिकली देखोगे ना, ऑफिशियली बताया गया कि ये बंदा ओपन करेगा, ये बंदा दो ओवर भी डालेगा। इस सिनेरियो में आई थिंक सबसे सेफेस्ट चॉइस है Aamir Sharif as a captain vice captain. बाकी अपडेट आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे आ जाएगा, कंप्लीट सीरीज कवरेज मिलेगा ecc का, सिर्फ ग्रुप सी का मैच नहीं, हम लोग ए बी दोनों कवर किया था, सी भी कवर करेंगे और जो मेन क्वालिफायर स्टार्ट होंगे वो भी कवर करेंगे। तो आप चैनल में नहीं हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना आफ्टर टॉस अपडेट के लिए। फिलहाल captain Rohit Singh, vice captain Sharifi. Rohit अगर बॉलिंग नहीं करता तो मैं शरीफी को कैप्टन करके इनको वाइस कैप्टन डाल दूंगा। रहीम जाई है, आजम खान है, जोरावर सिंह, एन अहमद, जसविंदर सिंह जो भी है, जे वस, एम इमरान, फैज़ खान नसीरी, एन है बलजीत सिंह। देखो मैं अगर टीम किया तो ये ज़्यादा फेवरेट टीम लग रहा है। यहाँ पे चना का आवाज़ को मैं शायद ड्रॉप कर दूँ क्योंकि इनके पास बहुत ज़्यादा बॉलिंग ऑप्शंस अगर अवेलेबल होगा तो मैं इनको नहीं लूँगा। इनके जगह किसी एक और इनके बॉलर अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है तो ले लूँगा, अदरवाइज़ इनके कोई टॉप ऑर्डर के बैट्समैन ले लूँगा, ठीक है। बाकी अपडेट मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। फिलहाल मेरे हिसाब से ये थोड़े ज़्यादा captain as a captain safe है, सिलेक्शन भी हाई है और इनको वाइस कैप्टन के साथ जा सकते हो। आफ्टर टॉस अपडेट टेलीग्राम पे आएगा, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you guys, bye.